फर्स्ट लेक्चर में आपको प्रोवाइड की थी कि लैंग्वेज और कम्युनिकेशन क्या होता है। तो आपने उनकी दोनों की डेफिनेशन भी राइट करनी है। ये आपका समर वेकेशन से रिलेटेड एक छोटा सा मैंने एक कंटेंट बना लिया जो आपने किस तरह से अटैम्प्ट करना है और आपने इसको अपने डेली वर्क के टास्क में डिवाइड कर लेना है और कुछ ज़्यादा से ज़्यादा आपने फोकस करना है अपनी ट्रांसलेशन पर कि आपके जो सेंटेक्स हैं और जो फार्मूलाज हैं और जो आपके फॉर्म्स हैं वो अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए कि टेंसेज में आपने किस तरह से फॉलो करना होता है, प्रेजेंट टेंस में आपने एक्शन वर्ब्स पे वर्ब्स पे फॉलो करना होता है, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में आपने ई एम आर के साथ I N G put करना होता है, फिर उसके बाद first form of verb use करनी होती है। पास्ट परफेक्ट में आपने प्रेजेंट परफेक्ट में आपने हैज़ और हैव का यूज़ करना होता है with form third form of verb, और कॉन्टीन्यूस में आपने सिंस और फॉर के साथ आपने एडिशन होता है और हैज़ हैव के साथ आपने third form of verb use करनी होती है। ये बेसिकली आपका एक सेंटेक्स है, मैंने आपको रिवाइज़ करवा दिया और वो आपको मैंने जो लिंक्स प्रोवाइड किया मैं वो आपको हेल्पफुल करेंगे आपके इस समर वेकेशन के टास्क को करते हुए। बाकी आपको कोई भी क्वेश्चन होगा को आप पूछ सकते हैं। अब हम अपने आज के टास्क की तरफ मूव करते हैं और आज का टास्क हमारा पैराग्राफ नंबर टू है। सो पहले मैं आपको पैराग्राफ नंबर टू की रीडिंग प्रोवाइड कर दूँगी। जब बारिश होती है तो तो गलियों में रंग तो गुलों में रंग भर आते हैं, गलों में रंग भर आते हैं मतलब फूल खिल होते हैं। बारिश हर चीज़ को धो देती है, ठंडी ठंडी हवा के झोंके रूह को ताजगी बख्शते हैं। तो इस मजाज के साथ तो इस मजाक मजाज के साथ सात रंगों सात रंग आसमान को सजा देते हैं। तो इस कोसे कज़ाख, सॉरी ये वर्ड इट्स वर्ड कोसे कज़ाख के साथ रंग आसमान को सजा देते हैं। कोसे कज़ा बेसिकली धनक को कहते हैं, ठीक है। बच्चे बूढ़े जवान बच्चे बूढ़े जवान सब बारिश से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं, लेकिन बाज़ औकात बारिश के नन्हे नन्हे कतरे बहुत नुकसान का बायस भी बनते हैं। औकात बारिश के फसलें तबाह हो जाती हैं और किसानों को नुकसान का सामना करना पड़ता है। ये वर्ड थोड़े उर्दू के डिफ़िकल्ट थे तो मैं फिर एक दफ़ा आपको पैसेज पढ़ के बता देती हूँ। जब बारिश होती है तो गुलों में रंग भर आते हैं, बारिश हर चीज़ को धो देती है, ठंडी ठंडी हवा के झोंके रूह को।